सपोज आपके पास एक चार्ज्ड बॉडी है, ये पॉजिटिवली चार्ज्ड एक बॉडी है। ये आप कैसे बना सकते हैं? एक ग्लास रॉड को अगर आप वुलन क्लॉथ या फिर सिल्क क्लॉथ से रब करें तो उसमें पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। और मान ले कि आपको प्रोवाइड किया गया एक metallic body, metal good conductor होता है इलेक्ट्रिसिटी का, एक मेटालिक बॉडी आपको प्रोवाइड किया गया और आपसे कहा गया कि इस मेटालिक बॉडी को चार्ज किया जाए। वैसे तो ये न्यूट्रल है अभी, इसमें कुछ चार्ज प्रोवाइड किया जाए। तो सिंपलेस्ट वे आपके लिए क्या होगा? ऑब्वियसली आप इस बॉडी को इसके साथ टच करवा देंगे। जैसे ही आप इस बॉडी को इसके साथ टच करवा देंगे तो यहाँ पर जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, कुछ फ्री इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से मेटालिक बॉडी से इस रॉड में आ जाएगा और जिसके कारण इस मेटालिक बॉडी में पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। आप ओवरऑल ऐसे देख सकते हैं कि इसमें पॉजिटिव चार्ज था तो कुछ कुछ पॉजिटिव चार्ज यहाँ से यहाँ चला गया और मेटालिक बॉडी जो है ये metallic body positively charged body बन गया। अब देखिए, अगर आपसे कहा जाए कि आप इस रॉड को, चार्ज्ड बॉडी को इस मेटालिक बॉडी के साथ टच नहीं करवा सकते हैं, तो क्या आप इस रॉड के सहारे इस मेटालिक बॉडी को चार्ज कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। इस तरह के चार्जिंग को कहा जाता है charging by induction. Charging by induction. Induction एक नाउन है, इसके वर्ब को अगर देखें तो इसका वर्ब होता है इंड्यूस। इंड्यूस, इंड्यूस का मतलब होता है प्रेरित करना। हिंदी में कहे तो प्रेरित करना, किसी को इन्फ्लुएंस करके कुछ काम करवाना, ये है इंड्यूस। सो induction मतलब इसी का नाउन हो गया। इसका मतलब ये है कि डायरेक्टली ये इसे टच नहीं करेगा, पर दूर से ही ये इसे इन्फ्लुएंस करेगा। ये चार्ज्ड बॉडी इस न्यूट्रल बॉडी को इन्फ्लुएंस करेगा और इसमें कुछ चार्ज ले आएगा, जिसे हम कहेंगे charging, the process of charging by induction. बिना छुए इसे चार्ज अप करना। तो देखिए क्या करना होगा हमें, ये जो बॉडी है, ये जो रॉड है, चार्ज्ड बॉडी है, जब चार्ज्ड बॉडी को आप इसके बहुत ही करीब ले आएंगे, इसके आसपास ले आएंगे, छुएंगे नहीं, टच नहीं करेंगे, पर इसके आसपास ले आएंगे, तो देखिए इस मेटालिक बॉडी में क्या होगा। हमें पता है कि मेटल्स में, जो कि गुड कंडक्टर्स होता है, मेटल्स में क्या रहता है? मेटल्स में फ्री इलेक्ट्रॉन्स रहता है। मेटल्स में फ्री इलेक्ट्रॉन्स रहता है। सो ये मैं फ्री इलेक्ट्रॉन्स कुछ ड्रॉ कर रहा हूँ, ये कुछ फ्री इलेक्ट्रॉन्स है। देखिए फ्री इलेक्ट्रॉन्स रहने का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि ये निगेटिवली चार्ज्ड है, ये न्यूट्रल है, ये इलेक्ट्रॉन्स क्या है, फ्री है, लेकिन इसके साथ एसोसिएटेड जो पॉजिटिव चार्ज है वो भी मैं ड्रॉ कर देता हूं तो आपको बेहतर समझ में आएगा। तो ये उसके साथ एसोसिएटेड न्यूक्लियस में सिचुएटेड पॉजिटिव चार्ज है।
ये भले ही भले ही इलेक्ट्रॉन्स जो है ये इलेक्ट्रॉन्स फ्री हो, लेकिन उसके साथ एसोसिएटेड पॉजिटिव चार्ज भी रहता है। तो ये फ्री है, इसका मतलब ये नहीं कि ये नेगेटिवली चार्ज्ड है। जितना पॉजिटिव चार्ज उतना नेगेटिव चार्ज, इसीलिए बॉडी न्यूट्रल है। अब देखिए ये पॉजिटिव चार्ज बॉडी, इसे अगर हम करीब लाते हैं तो क्या होगा? हमें पता है कि जो अपोजिट नेचर के चार्ज है वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करता है। अब देखिए ये पॉजिटिवली चार्ज्ड बॉडी है और ये जो इलेक्ट्रॉन्स है नेगेटिवली चार्ज्ड इलेक्ट्रॉन्स, जिसे हम लोगों ने ब्लू कलर से ड्रॉ किया है, तो ये नेगेटिवली चार्ज्ड इलेक्ट्रॉन इस पॉजिटिव चार्ज से अट्रैक्टेड होगा। तो जब ये अट्रैक्टेड होगा तो ये इसके तरफ आने लगेगा। और यहाँ पर देखिए इस रीजन में अगर ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से सरफेस के तरफ आ जाए, इस जगह से अगर इसे खींच ले पॉजिटिव चार्ज, तो खींच के सरफेस में ले आएगा इन इलेक्ट्रॉन्स को। तो आप गौर करें इस जगह पे एक वैकेंसी होगा, इस जगह पे यहाँ पॉजिटिव चार्ज है और उसके अगल-बगल नेगेटिव चार्ज है, जिसे कि ये पॉजिटिव चार्ज भी खींच रहा है, तो ऑब्वियसली ये नेगेटिव चार्जेस इस जगह पे आ जाएगा, ऐसे इस जगह पे आ जाएगा, ऐसे इस जगह पे आएगा तो यहाँ वैकेंसी क्रिएट होगा, यहाँ वैकेंसी क्रिएट होगा और ये चार्जेस जो है यहाँ पर आ जाएगा। फिर जो यहाँ पर वैकेंसी क्रिएट होगा उसे पीछे से इलेक्ट्रॉन वो खींच लेगा। तो ऐसा करते करते आप ये पाएंगे कि जो अंतिम तरफ जो इलेक्ट्रॉन्स है, अंतिम तरफ जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, वो भी मूव करने लगेगा आगे की तरफ। तो सिचुएशन कुछ ऐसा होगा कि यहाँ पर तो नेगेटिव चार्जेस रहेगा, लेकिन बिल्कुल लास्ट, बिल्कुल अपोजिट साइड से नेगेटिव चार्ज जो है, नेगेटिव चार्ज गायब हो जाएगा, उसे ये खींच लेगा। तो देखिए नेगेटिव चार्ज का फ्लो, फ्री इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो इस साइड से इस साइड में हुआ। आप ये पाएंगे, इसे करीब लाने के कारण आप ये पाएंगे कि इस जगह पे, इस जगह पे नेगेटिव चार्ज का इन्फ्लुएंस हो जाएगा और अपोजिट साइड में पॉजिटिव चार्ज का इन्फ्लुएंस हो जाएगा, क्योंकि अपोजिट चार्जेस जो है एक दूसरे को, एक दूसरे को अट्रैक्ट करता है। तो ये पॉजिटिव चार्ज इस तरफ नेगेटिव चार्ज ले आएगा, जिसके कारण कि इस तरफ अपोजिट साइड में पॉजिटिव चार्ज का इन्फ्लुएंस आ जाएगा। चलिए अब मैं यहाँ से फ्री इलेक्ट्रॉन्स को मिटा देता हूँ और साथ ही साथ एसोसिएटेड जो, जो न्यूक्लियस में सिचुएटेड एसोसिएटेड जो चार्ज है पॉजिटिव चार्ज, उसे भी मैंने मिटा दिया। तो सिचुएशन कुछ ऐसा हो गया कि इस तरफ आ गया नेगेटिव चार्ज और अपोजिट साइड में आ गया पॉजिटिव चार्ज। अब देखिए आपको क्या करना है, इस बॉडी को चार्ज्ड अप करना है। तो अगर किसी तरह से आप इस पॉजिटिव चार्ज को यहां से गायब कर सकें तो फिर इस बॉडी में ओवरऑल नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, क्योंकि अब भी देखिए ओवरऑल ही ये न्यूट्रल है, क्योंकि इसमें जितना पॉजिटिव चार्ज था उतना ही नेगेटिव चार्ज था, सिर्फ नेगेटिव चार्ज का फ्लो हुआ इस जगह से इस जगह में। अब भी ओवरऑल ये न्यूट्रल है, तो उस न्यूट्रल बॉडी से अगर हम इस पॉजिटिव चार्ज को समहाउ गायब कर सके, हटा सके, तो फिर इसमें ओवरऑल ही नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इसके लिए अगर हम एक वायर लेकर, अभी वायर लेकर अगर हम इसे ग्राउंडेड कर दें, ग्राउंड में इस वायर को डाल दें, तो होगा क्या, देखें यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज है और इस वायर में, जो कि ऑब्वियसली मेटालिक होगा, मेटालिक वायर है तो मेटल में बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, तो यहाँ जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, इस मेटल के अंदर जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, उसे ये बॉडी, ये जो पॉजिटिवली चार्ज रीजन है, उसे वो खींच लेगा और खींच के न्यूट्रल कर देगा। और फिर ये जो निगेटिवली चार्ज बॉडी यहाँ से, या फिर, अ, जो इलेक्ट्रॉन्स है, निगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन्स है, वो यहाँ से चूंकि यहाँ पर चला गया तो वो और नीचे से जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है उसे वो ऊपर खींचेगा, क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन गायब हो गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया वायर में, तो नीचे के इलेक्ट्रॉन्स को वो खींचेगा। ऐसा करते करते ओवरऑल ही आप पाएंगे कि ग्राउंड से बहुत सारे नेगेटिव चार्ज वायर में आ गया और वायर से बहुत सारे नेगेटिव चार्ज यहाँ पर इस रीजन में आ गया और इस रीजन को वो न्यूट्रल कर देगा। तो ऐसा करते करते ये रीजन न्यूट्रल हो जाएगा। हम कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन का फ्लो कहाँ से हुआ, ग्राउंड से हुआ। ग्राउंड से वायर होते हुए इलेक्ट्रॉन का फ्लो इस रीजन में हुआ और यहाँ से पॉजिटिव चार्ज गायब हो गया। अब आपको क्या करना है, अब आपको इस वायर को काट देना है। यहाँ से हमने वायर को काट दिया। अब हम यहाँ से इस रॉड को अगर हटा भी ले तो भी ये जो नेगेटिव चार्ज है, ये नेगेटिव चार्ज यहाँ पर सिचुएटेड रह जाएगा। हमने हटा दिया इस पॉजिटिव चार्ज को या सोर्स को हमने हटा दिया, तो अब देखिए यहाँ पर जो नेगेटिव चार्ज है, ये नेगेटिव चार्ज खुद को डिस्ट्रीब्यूट कर लेगा, खुद को इस बॉडी के सरफेस में, क्योंकि नेगेटिव चार्ज एक दूसरे को रिपेल करेगा, तो इस बॉडी के सरफेस में ये नेगेटिव चार्ज अपने आप को डिस्ट्रीब्यूट कर लेगा और ये एक नेगेटिवली चार्ज्ड बॉडी बन जाएगा। इसके बदले आप ऐसा भी कर सकते हैं, जब आपने, जब आपने इस रॉड को यहाँ करीब लाया था तो हुआ क्या था, एक तरफ नेगेटिव चार्ज और दूसरे तरफ पॉजिटिव चार्ज आया था। एक तरीके पे तो हमने बात कर लिया, एक और तरीका भी है, उस पे भी बात कर लेते हैं। यहाँ पर बहुत सारे इस तरफ नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, हमें पता है ये, और अपोजिट साइड में पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ऐसे पॉजिटिव चार्ज आ गया।
ठीक है। अब अगर इसी तरह का एक मेटालिक बॉडी हम कंसीडर करते हैं और इस मेटालिक बॉडी को हम इसके साथ टच करवा देते हैं तो क्या होगा, आप सोचिए। इसे हमने इसके साथ टच करवा दिया तो ऑब्वियसली अब यहाँ पर भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, तो यहाँ से फ्री इलेक्ट्रॉन का फ्लो होगा और इस रीजन के पॉजिटिव चार्ज को वो कैंसिल कर देगा। ओवरऑल ही आप ये पाएंगे कि फ्री इलेक्ट्रॉन का फ्लो यहाँ से होगा और यहाँ से होते हुए आप देखेंगे कि वो इस जगह पे पॉजिटिव चार्ज आ गया, एकदम लास्ट में पॉजिटिव चार्ज आ गया। तो फिर, तो फिर यही चार्ज जो है कहाँ पर अपीयर करेगा अब, चूंकि दोनों कांटेक्ट में है तो फ्री इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ फ्लो कर सकता है। ऐसा करने से इस तरफ आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, तो ये पॉजिटिव चार्ज इधर आ गया। अब आप क्या करें, अब इस बॉडी को इस बॉडी से आप सेपरेट कर दें। अब इस बॉडी को यहाँ से आप हटा लें, चार्ज्ड बॉडी को आप यहाँ से हटा लें। तो इस चार्ज्ड बॉडी को हमने यहाँ से हटा लिया। अब देखिए क्या होगा, अब ये जो है नेगेटिव चार्ज खुद को यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटेड कर लेगा सरफेस में, और ये पॉजिटिव चार्ज भी खुद को डिस्ट्रीब्यूट कर लेगा सरफेस में। तो यहाँ पर इस बॉडी में आ जाएगा नेगेटिव चार्ज और इस बॉडी में आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। सेम अमाउंट में नेगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो इस तरह से हम इस तरीके से दो बॉडीज़ को चार्ज कर सकते हैं और दोनों में अपोजिट नेचर का चार्ज आएगा। तो इस तरह बिना छुए जो चार्ज करने का तरीका है इसे कहा जाता है charging by induction. तो I hope कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगले वीडियो में हम Electric Charge के कुछ बेसिक फंडामेंटल प्रॉपर्टीज़, कुछ प्रॉपर्टीज़ तो आपको पता है और भी कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करेंगे। तो उस वीडियो का लिंक आपको यहाँ पर स्क्रीन पे मिल जाएगा, यहाँ क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब जाते जाते मैं आपको बता दूं कि इस पूरे चैप्टर का जो playlist है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो I hope कि अगले वीडियो में ज़रूर मुलाकात होगी। तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, गुड बाय।